Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class 3rd की EVs book chapter 18 a house like this. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। A house like this. My name is Naseem. मेरा नाम नसीम है। I live in Srinagar. मैं श्रीनगर में रहता हूँ। Since yesterday there is lot of activity in our school. तो कल से हमारे स्कूल में बहुत सारे एक्टिविटीज़ हो रहे हैं। It will go on for a week. और ये एक वीक तक चलता रहेगा। Do you know why? तुम जानते हो क्यों? There is a camp being held in our school. तो हमारे स्कूल में एक कैंप लगाया जा रहा है। Children have come from many places for the camp. और बहुत सारे जगह से बच्चे कैंप में आ रहे हैं। Tents have been put up in the ground for everyone to stay. और ये जो टेंट है वो ग्राउंड में लगाया जा रहा है जहाँ की हर कोई स्टे कर सकता है। We have decorated the school beautifully. हम लोगों ने स्कूल को बहुत ही सुंदर तरीके से सजाया है। Some children have used pieces of cloth to make streamers for the doors. कुछ बच्चों ने क्लॉथ्स के पीसेस का यूज़ किया है स्ट्रीमर्स बनाने के लिए, जो कि डोर के लिए स्ट्रीमर्स बना रहे हैं वो लोग, उसके लिए उन्होंने क्लॉथ्स के पीसेस का यूज़ किया है। तो स्ट्रीमर्स मीन्स होता है पताका। Some have made posters using almond shells while others have made rangolis using dry leaves and sawdust. और कुछ ने, अ, पोस्टर्स बनाए हैं, उसके लिए उन्होंने आलमंड सेल्स का यूज़ किया है और कुछ ने रंगोली बनाया है जिसके लिए ड्राई लीव्स एंड सॉडस्ट का यूज़ किया है। ठीक है। Today is the first day of the camp. तो कैंप का आज पहला दिन है। We are very happy. हम लोग बहुत खुश हैं। In the morning we all got together and sat down on the ground in a circle. तो मॉर्निंग में हम लोग साथ-साथ चलेंगे और हम लोग बैठेंगे ग्राउंड में एक सर्कल बना के। Each of us introduced ourselves and spoke about where we came from and what we liked to eat. और हर एक एक करके सारे अपना अपना इंट्रोडक्शन देंगे और बताएंगे कि हम लोग कहाँ से आए हैं, हम लोगों को क्या पसंद है, क्या खाना पसंद है। Children brought pictures of their families and their homes. और बच्चे अपने फैमिलीज़ के और होम्स के पिक्चर भी लाएंगे। Everyone spoke about their homes. हर कोई अपने घर के बारे में बताएगा। Bhupen's group was the first to talk. और भूपेन्स, भूपेन का जो ग्रुप है वो, अ, सबसे फर्स्ट आता है। ठीक है, टॉकिंग में वो फर्स्ट आता है।
Bhupen introduced himself and said और देखिए भूपेन जो है ना वो अपने, अपना इंट्रोडक्शन देता है और कहता है I have come from Molan village in Assam. मैं मोलान विलेज से आया हूँ जो कि असम में है। It rains heavily in our place. हमारे आ, हम लोग जहाँ रहते हैं, जिस जगह में रहते हैं, वहाँ बहुत ही ज़्यादा बारिश होती है। Hence our houses are made almost ten to twelve feet above the ground. और इस वजह से हमारा जो घर है वो ग्राउंड से कम से कम टेन टू ट्वेल्व फीट वो ऊंचाई में रहता है, ठीक है, ऊपर रहता है। They are made on strong bamboo pillars. और वे लोग, हम लोग जो है मतलब स्ट्रॉन्ग बैम्बो पिलर्स के जो है ना बना के रखते हैं, जो घर बनता है। The inside of our houses are also made of wood. और जो हमारे जो हाउसेस होते हैं, जो घर होते हैं, उसके अंदर साइड जो अंदर का जो बना होता है वो वुड का बना होता है, लकड़ियों का बना होता है। तो देखिए ये भूपेन अपने बारे में बता रहा है, तो आप पिक्चर में देख पा रहे हैं कि किस तरह से इसका जो है हाउस बना हुआ है। ये बैम्बो का बना हुआ है पिलर, बैम्बो पिलर का, और अंदर से जो है लकड़ियाँ होती है, जो लकड़ियों का बना होता है, ठीक है, अंदर साइड से, और ये ग्राउंड से टेन टू ट्वेल्व फीट ऊंचाई में रहता है, ठीक है। तो इस तरह से आप पिक्चर देख पा रहे हैं। अब क्वेश्चन है कि why are houses made on bamboo pillars where Bhupen lives. तो बैम्बो पिलर्स का क्यों बना हुआ रहता है, क्यों बना होता है उसका घर जहाँ की भूपेन रहता है? तो क्या लिखेंगे, because Bhupen lives in Assam where it rains heavily, it rains heavily, ठीक है। तो देखिए इसलिए बना होता है क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है, ठीक है, वो असम में रहता है और असम में बहुत ज़्यादा बारिश होती है इसलिए। उसके बाद है क्वेश्चन है फिर कि what kind of roofs do these houses have, why are they made like this. तो देखिए किस तरह के आप जहाँ आप रहते हैं जिसमें, तो उसमें कैसा, किस तरह का रूफ्स बना होता है। तो देखिए किस तरह के रूफ्स होते हैं जहाँ रहते हैं आप, उन घरों में कैसे रूफ्स होते हैं, कैसे छत होते हैं और ये इस तरह से क्यों होते हैं। तो आंसर लिखेंगे कि the have a slanting roof so the water will slip from the roof. तो इस तरह से इसलिए रहता है क्योंकि जो पानी है वो नीचे स्लिप हो जाए। How does one enter these houses.
तो देखिए इसमें कहा जा रहा है कि कोई भी इस घर में इंटर कैसे करेगा। आंसर लिखेंगे कि there are ladders to enter into the house. तो वहाँ एक लैडर्स लगा रहता है जिससे कि घर में इंटर किया जाएगा। ठीक है। At night the ladder is removed from these houses, can you tell why? तो रात में इन घरों से लैडर्स रिमूव किए जाते हैं, हटा दिए जाते हैं। तो आप बता सकते हैं कि ऐसा क्यों होता है? तो आंसर लिखेंगे कि the ladder is removed so that wild animals can't come in these houses. तो लैडर्स इसलिए हटा दिया जाता है ताकि वाइल्ड एनिमल्स घर में नहीं आ सके। ठीक है, इसके बाद देखिए अब है कि now it was Chameli's turn, she said. अब देखिए चमेली का टर्न आता है, अब वो कहती है, ठीक है, I have come from Manali which is a hilly area. तो मैं मनाली से आई हूँ और ये एक हिली एरिया है। At our place it rains heavily and snow as well. तो हमारे प्लेस में जहाँ हम रहते हैं वहाँ हेवीली रेन्स होती है और स्नो भी होता है। When it is very cold we like to sit in the sun. तो जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है तो हम लोग धूप में बैठना पसंद करते हैं। Our houses are made of stone और वुड। तो हमारा घर बना होता है स्टोन और वुड का। ठीक है, तो ये चमेली बता रही है। तो इसका आप पिक्चर देख पा रहे हैं, इस टाइप का है, ये मनाली में रहती है और इस टाइप का कुछ इसका घर बना हुआ रहता है। ठीक है, अब क्वेश्चन है कि in which area is Chameli's house. तो चमेली किस एरिया में रहती है, कौन सा एरिया में रहती है? तो Chameli's house is in a hilly area. तो वो हिली एरिया में रहती है। ठीक है, इसके बाद है कि what is the similarity in the roofs of Chameli's and Bhupen's houses. तो देखिए अब क्या सिमिलरिटीज, सिमिलरिटी है, यानी कि समानताएँ हैं जो चमेली का जो घर है और भूपेन्स के घर, यानी कि दोनों के हाउसेस के रूफ्स में क्या समानताएँ हैं। ठीक है, तो लिखेंगे कि the similarity is they both have a slanting roof. तो दोनों का स्लैंटिंग रूफ है। ठीक है, उसके बाद देखिए फिर है क्वेश्चन कि how do roofs help in their areas. तो रूफ्स किस तरह से हेल्प करते हैं उनके एरिया में? तो the roofs slip away the snow and rains. तो वो जो होते हैं ना रूफ्स, तो वो इस तरह से हेल्प करते हैं कि वो जो भी रेन होता है, बारिश होती है या स्नो होता है, तो वो भी, वो जो होते हैं वो रूफ से स्लिप कर जाते हैं। ठीक है, हटाने में हेल्प करता है। ठीक है, उसके बाद है मिताली एंड अनुज सेड। अब देखिए मिताली और अनुज कह रहा है, Mitali and Anuj have come from Delhi. तो मिताली और अनुज वो दोनों दिल्ली से आते हैं। They showed pictures of Delhi to everyone.
तो दिल्ली का पिक्चर आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है, हर कोई दिल्ली को जानते होंगे, ठीक है। In one picture seeing very high buildings Bhupen said oh such such tall houses. तो देखिए जो वहाँ होते हैं ना, आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं कि यहाँ बहुत ज़्यादा जो है ना हाई बिल्डिंग्स हैं, बहुत ऊंचे ऊंचे बिल्डिंग्स हैं। तो भूपेन सेठ बोलता है वाह सच टॉल हाउसेस, कितने लंबे लंबे हाउसेस हैं। तो how do you climb up, तो इस पर कैसे चढ़ते हो तुम, ठीक है। तो ये भूपेन पूछता है। तो आप ये पिक्चर में देख पा रहे हैं कि दिल्ली में कितने बड़े बड़े बिल्डिंग्स होते हैं। अब देखिए, look at these houses and find out if there are similar houses in your area also. तो आप इस पिक्चर में देखिए और पता लगाइए कि इस तरह के ही हाउसेस होते हैं जो आप जिस एरिया में रहते हैं, क्या इस तरह के ही सिमिलर हाउसेस रहते हैं, ठीक है। तो इसे आपको पता लगाना है। देखिए उसके बाद है क्वेश्चन कि how do people go up in multi storeyed buildings. तो लोग मल्टी स्टोरेड बिल्डिंग्स में कैसे जाते हैं? तो आंसर लिखेंगे दे यूज़ लिफ्ट्स और लैडर्स। तो वो लिफ्ट्स और लैडर्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए, New Delhi is the capital of India. New Delhi India की, इंडिया का कैपिटल है, ठीक है। People from villages and towns come to big cities like Delhi in search of work. तो देखिए लोग जो है ना विलेजेस से और टाउन से आते हैं बिग सिटीज़ जैसे कि दिल्ली है, यहाँ पे काम की तलाश में, ठीक है। These people often settle in the city, और कुछ लोग यहाँ पे जो है ना पहले से ही सिटी में सेटल हैं। There are a large number of people living here and space is less. तो यहाँ बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं, बहुत संख्या में लोग रहते हैं और यहाँ बहुत ही कम स्पेस में रहते हैं। Many people do not have houses at all. बहुत लोगों के पास हाउसेस भी नहीं होते। They have to live in slums and many people do not have have that either. तो यहाँ जो लोग हैं वो स्लम्स में रहते हैं। People sleep wherever they find place, on the road, on the footpath, at the station. Indeed shelter is a major problem in big cities. तो देखिए लोग यहाँ जो आते हैं वो कहीं भी सो जाते हैं, चाहे उन्हें जहाँ भी जगह मिले, चाहे तो रोड पे या फुटपाथ पे, स्टेशन पे, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत ही मेजर प्रॉब्लम है, ये बिग सिटीज़ में यहाँ रहने का बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम है, ठीक है। उसके बाद देखिए कांशी राम टोल्ड एवरीवन। अब कांशी राम बताता है सबको, ठीक है। I have come from Rajasthan, मैं राजस्थान से आया हूँ। Rainfall is very scarce in our area. तो रेनफॉल जो होता है ना ये हमारे एरिया में बहुत ही, यानी कि बहुत कम होता है।
It is very hot too, तो बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ती है। We live in mud houses, हम लोग मड हाउसेस में रहते हैं। The walls of the houses are very thick, और जो हाउसेस का जो घरों का जो वॉल होता है वो बहुत ही ज़्यादा थिक होता है, मोटा होता है। These walls are plastered with mud, और ये वॉल जो होता है वो मड से प्लास्टर्ड किया हुआ रहता है। The roofs are made of thorny bushes, और जो वहाँ के जो रूफ्स होते हैं वो थ्रोनी बुशेस के बने होते हैं। ठीक है, तो ये आप पिक्चर देख पा रहे हैं, ये राजस्थान का है। ठीक है, तो ये किस टाइप के घर में रहता है। ठीक है, इस तरह के मोटे मोटे वॉल्स होते हैं। ठीक है, इस तरह के जो है होते हैं रूफ्स। ठीक है, अब देखिए, in the same way all the groups spoke about their houses. अब इसी तरीके से हर कोई अपने घर के बारे में बताता है। After the introduction a cultural programme was held. अब देखिए, इंट्रोडक्शन के बाद एक कल्चरल प्रोग्राम होता है। The children performed various dances, और बच्चे बहुत सारे डांसेस परफॉर्म करते हैं। They sang folk songs in their own languages, और वो लोग फोक सॉन्ग गाते हैं अपने लैंग्वेजेस में। Everybody had khavda with almonds and cardamoms. We really enjoyed ourselves. फिर देखिए, हर किसी के पास कहवा होता है, ठीक है, विथ आलमंड एंड कार्डामोम के साथ। ठीक है, कहवा एक तरह का जो है चीज़ होता है, खाने का चीज़ होता है, ठीक है, मीठा होता है और ये हर किसी के पास होता है। और उसके बाद बोलते हैं कि हम लोगों ने सचमुच बहुत ज़्यादा, रियली बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। ठीक है, उसके बाद देखिए, in the evening we all went to the Dal Lake, और शाम में हम लोग सभी डल लेक गए। We saw a house boat, हम लोगों ने हाउस बोट देखा। We sat in shikara and some children moved the oars. तो देखिए हम लोगों फिर वो लोग हाउस बोट, हम लोग हाउस बोट देखे, उसके बाद हम लोग शिकारा पे बैठे और कुछ बच्चों ने ओर्स में भी मूव किया। We saw the Char Chinari, Char Chinari surrounded by blue mountains. ठीक है, हम लोगों ने चार चिनारी भी देखा जो कि ब्लू माउंटेन्स में मतलब घिरा हुआ था। ठीक है, तो ये देखिए पिक्चर है इस तरह का, आप देख पा रहे हैं। ठीक है, ये बोट है शिकारा। इसके बाद देखिए, how is a house boat different from other houses. तो देखिए हाउस बोट जो होता है वो डिफरेंट हाउसेस से, अदर हाउसेस जो होते हैं उससे किस तरह से अलग होता है। तो लिखेंगे आंसर कि house boat is a house on a boat. जो हाउस बोट होता है ये एक हाउस होता है जो कि बोट पे बना होता है।
It is always floating while other houses are settled on ground. तो ये जो होता है हाउस, ये हमेशा फ्लोटिंग होता है, ठीक है, ये हमेशा फ्लोट करता है, तैरता रहता है। और जो अलग जो दूसरे जो होते हैं हाउसेस वो सेटल्ड होते हैं ग्राउंड पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन है कि would you like to live in such a house, why. तो क्या आप इस तरह के घर में रहना पसंद करेंगे और क्यों? तो देखिए ये आपको खुद लिखना है कि आप इस तरह के घर में रहना पसंद करेंगे और क्यों पसंद करेंगे, ठीक है। उसके बाद है कि look at the pictures and match. अब पिक्चर्स को देखना है और मैच करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए बहुत सारे पिक्चर्स हैं। तो ये वाला देखिए, ये जो है ये वाला picture house of snow igloo, ठीक है, ये स्नो का बना हुआ है, तो इसे हम इससे मैच करेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए ये वाला जो है ये हाउस बोट है, तो इसे हम इसके साथ में मैच कर देंगे, हाउस बोट। और उसके बाद ये वाला ये मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग है, तो इसे हम मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग के साथ में करेंगे मैच। और ये वाला जो है ये वाला है टेंट, ठीक है, टेंट को ये इसके साथ में। और ये वाला जो है ये हो गया आपका हट, ठीक है, तो हट को हम हट के साथ में मैच करेंगे, ठीक है। इस तरह से सारे को मैच कर लेना है, ठीक है। चलिए इसे हम मैच कर लेते हैं। उसके बाद है, अब देखिए इसमें आपको जो ऊपर जो ये सब जो घर दिए हुए हैं तो ये सब क्या चीज़ का बना होता है, ठीक है, वो आपको इसमें टिक लगाना है, ठीक है। देखिए मड, वुड, सीमेंट, आयरन, उसके बाद लाइमस्टोन, बैम्बो, ब्रिक्स, उसके बाद ग्लास, स्टोन, तो ये सारे का बना होता है। उसके बाद देखिए look at the houses in your neighbourhood, what are they made of, make a list. अब देखिए आपके जो आस पड़ोस में आप जो घर बना होता है उसे देखना है, तो वो क्या चीज़ का बना होता है, आपको एक लिस्ट बनाना है, ठीक है। तो अपने आस पड़ोस में आप घर देखिए, कोई हट होता है तो कोई जो है बिल्डिंग होता है, तो बहुत सारे तरह का होता है, ठीक है। क्या क्या चीज़ का बना होता है तो वो आपको लिखना है, ठीक है। उसके बाद देखिए collect samples of things that are used for making houses. अब देखिए आपको कलेक्ट करना है सैम्पल्स जो, जो कि घर बनाने में यूज़ होता है, किन किन चीज़ों से बनाते हैं, उसका सैंपल आपको कलेक्ट करना है, तो ये आप कलेक्ट करेंगे, ठीक है। जैसे सीमेंट, ब्रिक्स, आयरन, बहुत सारे चीज़ों का यूज़ होता है, तो वो कलेक्ट करना है आपको।
उसके बाद है कि let us make a brick, आपको एक ब्रिक्स बनाना है। चलो एक ब्रिस्क बनाते हैं। नीड सम क्ले, कुछ क्ले लेना है, उसे गूंदना है। Fill it in a empty match box and press, उसे आपको फिल करना है, एक एम्प्टी मैच बॉक्स लेना है और उसमें आपको डाल के प्रेस करना है। Take it out when dried, और उसे बाहर निकालना है और सूखने, जब तक वो सूख ना जाए, ठीक है, उसे छोड़ देना है। Your little brick is ready, आपका जो लिटिल ब्रिस्क है वो रेडी है। कलर योर ब्रिस्क, कलर कीजिए अपने ब्रिस्क में। उसके बाद write your name on them, उसमें अपना नाम लिखिए। Use all the bricks to make a colourful house, और उसे, उस ब्रिस्क का यूज़ कीजिए आप एक घर बनाने में, एक कलरफुल हाउस बनाने में यूज़ कीजिए। Decorate the roofs of this house, और उस हाउस का रूफ भी डेकोरेट कीजिए, ठीक है। तो ये एक्टिविटी है, तो ये आप खुद करेंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए कलेक्ट, कलेक्ट और draw pictures of different kinds of houses. अब देखिए कलेक्ट करना है आपको पिक्चर और ड्रॉ, कलेक्ट कीजिए या फिर ड्रॉ कीजिए पिक्चर्स जो डिफरेंट हाउसेस होते हैं उसका। Use them to make a beautiful chart, और इसका यूज़ करना है आपको एक ब्यूटीफुल चार्ट बनाने में। Display it in your classroom, और इसे आपने क्लासरूम में डिस्प्ले कीजिए, दिखाइए, ठीक है। तो ये आपको कर लेना है। तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए, और अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे channel N C R T the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मेरे सारे वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहे। और आपको जहां कहीं भी समझने में परेशानी हो रही हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.